आज की रेसिपी है dum aloo ki recipe. ये बहुत ही बढ़िया और पॉपुलर रेसिपी है और ये बहुत नामों से प्रसिद्ध है। तो चलिए आइए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। ये kashmiri dum aloo भी बोला जाता है और पंजाबी dum aloo भी बोला जाता है। बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। हमने टमाटर को कट कर लिया है और आठ से दस काजू को भिगोने के लिए रखा है। आलू को हमने पहले से बॉईल करके रखा था, तो एक फोक चम्मच की सहायता से इसे अंदर थोड़े थोड़े छेद कर लेंगे, जिससे ये ऑयल में फ्राई होगा तो अंदर तक एकदम अच्छे से फ्राई हो जाएगा। आप अपने मेंबर के हिसाब से आलू ले सकते हो। आपको बेबी पटाटो लेने हैं जो इस सब्जी में बहुत ही बढ़िया रहते हैं। आपको ये नहीं मिलते तो आप बड़े आकार का आलू लेके उसके टुकड़े करके भी बना सकते हो, लेकिन आपको जहाँ तक मिले ऐसे बेबी पटाटो लेने हैं। पैन को हमें गर्म कर लेना है और उसमें ऐड करना है ऑयल। आवश्यकता अनुसार हमें ऑयल ऐड कर देना है। मैं तीन चम्मच के जितना ऑयल ले रहा हूँ। ऑयल अपना गर्म हो चुका है। अब हमें आलू को सेलो फ्राई करना है। आप चाहो तो डीप फ्राई भी कर सकते हो, लेकिन ऑलमोस्ट हमने इन्हें नाइन्टी परसेंट तक पका लिया था, बॉईल कर लिया था, इसलिए इसे ज़्यादा डीप फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। इन्हें सेलो फ्राई करना है। मीडियम फ्लेम पे इनको अच्छा सा सुनहरा कलर आए तब तक इन्हें अच्छे से फ्राई कर लेना है। सभी तरह से हमें मिक्स कर लेना है, इनको फ्राई करना है। मिक्सर का एक जार लेंगे, उसमें ऐड करेंगे टमाटर और काजू। इनकी हमें प्यूरी बनाना है। आप चाहो तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हो, लेकिन ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फिर भी हम थोड़ा सा इसमें ऐड कर देंगे क्योंकि टमाटर में पानी होता है, इसलिए प्यूरी अपनी बनके एकदम रेडी है। आलू भी हमारे ऑलमोस्ट फ्राई हो चुके हैं, अच्छा सा कलर आ गया है गोल्डन। तो अब बारी आती है इन्हें बाहर निकालने की। ग्रेवी बनाने के लिए ऑयल का इस्तेमाल आपको यही करना है, आपको चेंज नहीं करना है। सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे तेज़ पत्ता। आप खड़े मसाले जो भी पसंद हो इसमें ऐड कर सकते हो। मैं सिर्फ खड़े मसाले में खाली तेज़ पत्ता डाल रहा हूँ। हाफ टी स्पून जितनी हींग ऐड करेंगे इसमें और जीरा ऐड करेंगे। अब हम सीधा इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को हमें अच्छे से दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से पका लेना है। गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए तब तक। प्याज अपना अच्छे से पका हुआ होना चाहिए। अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून जितनी हल्दी पाउडर, वन टीस्पून जितना लाल मिर्च पाउडर। आपको जितना तीखा पसंद हो इस हिसाब से आप मिर्ची ऐड कर सकते हो। इसमें थोड़ी धनिया पाउडर की क्वांटिटी ज़्यादा रहेगी और इन्हें आप अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। जब तक ऑयल अपना साइड से नहीं छूटे तब तक मसाला आपको पकाते रहना है। ऑयल अपना एकदम जालीनुमा हो गया है। तो अब इसमें ऐड करेंगे जो ग्रेवी हमने टमाटर और काजू की बना के रखी थी, इन्हें हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है मीडियम फ्लेम पे। ग्रेवी अपनी फटे नहीं, इसलिए अच्छे से हमें पका लेना है। देखिए ग्रेवी अपनी पक चुकी है, साइड से ऑयल छूट रहा है, इसका मतलब है ग्रेवी एकदम परफेक्ट पक चुकी है और ये पैन भी छोड़ रही है।
अब हम इसे एक से दो मिनट के लिए कवर करके रखेंगे, जिससे एकदम अच्छे से पक जाएगी। दो मिनट अपने हो चुके हैं। तो देखिए फ्रेंड, कितनी जालीनुमा ग्रेवी पक के एकदम रेडी हो चुकी है। इन्हें मैं अच्छे से हिला के मस्त मिक्स कर लेना है। अब बारी आती है इसमें दही ऐड करने की। दही आपको एकदम फ्रेश और ताज़ा लेना है, खट्टा दही नहीं लेना है। मैंने हाफ कटोरी जितना लिया है और इसे मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पकाते चलाते हुए पकाना है, क्योंकि दही फटने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं, आप इसे नहीं हिलाओगे तो। तो ग्रेवी अपनी दही वाली भी एकदम परफेक्ट सेट हो चुकी है। अभी हिलाने की इतनी ज़रूरत नहीं है, स्टार्टिंग टाइम जब भी डालते हैं तभी ज़रूरत पड़ती है। अभी ये एक से दो मिनट के लिए हमें इसे अच्छे से पका लेना है। दो मिनट अपने हो चुके हैं। ग्रेवी एकदम पक के एकदम रेडी हो चुकी है। देखिए कितना बढ़िया सा कलर और टेक्सचर आया है। ग्रेवी अपनी अच्छे से पक चुकी है। अब बारी आती है ऑयल को हमने फ्राई करके रखा था उनको अंदर ऐड करने की, और इन्हें अच्छे से मसाले के अंदर कोट कर लेना है, अच्छे से इसको मिला लेना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। लास्ट में ही आपको नमक ऐड करना है, जिससे पता चल जाएगा कि इतनी आवश्यकता है इसके अंदर। अब हमें इसे अच्छे से मिक्स करके एक से दो मिनट के लिए ढक के रख के पकाना है, जिससे आलू के अंदर मसालों का पूरा फ्लेवर अंदर आ जाए। अपने एक से दो मिनट हो चुके हैं। अब बारी आती है हाफ टी स्पून जितना गरम मसाला, कसूरी मेथी और हरी मिर्च, इन्हें आपको ऊपर से ऐड कर देना है और वापस एक या दो मिनट के लिए वापस ढक के पकाना है, जिससे इन ऊपर से जो भी मसाले हमने ऐड किए हैं उनका फ्लेवर सब्ज़ी के अंदर अच्छे से आ जाएगा। तो सिर्फ एक या दो मिनट के लिए हमें मीडियम फ्लेम पे इसे ढक के पकाना है। तो दो मिनट अपने हो चुके हैं। तो दोस्तों मेरी सब्ज़ी बन के एकदम रेडी है दम आलू की, बहुत ही बढ़िया और स्वादिष्ट बनी है। आशा करता हूँ आप भी एक बार ज़रूर बनाएं। तो आइए सर्व करते हैं सब्ज़ी को। आपको कोई भी एक प्लेट ले लेना है, उसमें इस तरह से सर्व कर दीजिए। और ये पराठे, रोटी, चपाती किसी के भी साथ बहुत ही बढ़िया जाती है। आप चाहो तो चावल के साथ भी इसे खा सकते हो। तो दोस्तों गार्निश करने के लिए हम इसके ऊपर हरा धनिया ऐड करेंगे। तो कैसी लगी मेरी ये रेसिपी आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और एक बार आप ज़रूर इसे ट्राई करें, बहुत ही बढ़िया और स्वादिष्ट बनती है। मिलता हूँ आपको नई और बढ़िया सी रेसिपी लेके, तब तक के लिए बाय बाय।